हिमाचल परिवहन सेवानिवृत्त कर्मचारी कल्याण मंच की प्रदेश स्तरीय बैठक का आयोजन NGO भवन HAMIRPUR में किया गया, जिसकी अध्यक्षता प्रदेषाध्यक्ष बलराम पुरी ने की। इस अवसर पर पूरे प्रदेश भर से कार्यकारिणी सदस्य मौजूद रहे। बैठक में परिवहन सेवानिवृत्त कर्मचारियों को समय पर पेंशन न मिलने पर गहरा रोष जताया गया और सेवानिवृत्त कर्मचारियों को 2015 से लंबित पड़े लाभों को भी जल्द देने की मांग की है। बैठक में समय पर पेंशन देने की गुहार सरकार से लगाई गई। प्रदेशाध्यक्ष बलराम पुरी ने कहा कि कोरोना काल के बाद एक साल बाद बैठक का आयोजन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि सेवानिवृत्त परिवहन कर्मचारियों को पेंशन का स्थायी हल नहीं किया गया है, जिसके चलते कर्मचारियों को परेशानी झेलनी पड़ती है। उन्होंने कहा कि अभी तक 7000 कर्मचारी परिवहन से सेवानिवृत्त हो चुके हैं और 3000 कर्मचारी सेवानिवृत्त होने जा रहे हैं, लेकिन पेंशन समस्या होने से पारिवारिक स्थितियों से जूझ रहे हैं।
आज हमारा जो प्रदेश की बैठक है वो कोरोना काल के उपरांत पूरे एक वर्ष के उपरांत हो रही है प्रदेश की बैठक। लेकिन इस बात को हम मानते हैं कि कोरोना जो काल था वो सबके लिए था, लेकिन एक सबसे बड़ी बात ये है कि जो परिवहन के जो कर्मचारी जो रात दिन जिन्होंने अपनी सेवा दी बड़ी विषम परिस्थितियों में और सेवानिवृत्त बड़ी भाग्यशाली जो लोग होते हैं परिवहन से जो ठीक सही सलामत जो हैं वो आते हैं, सेवानिवृत्त होते हैं, लेकिन और कई बीमारियों को लेकर आते हैं। लेकिन आज स्थिति ये है कि एक परिवहन का कर्मचारी जो है सेवानिवृत्त होने के उपरांत उसको अभी तक पेंशन का जो है अभी बड़ी मुश्किल से पेंशन मिलने लगी है। अभी तक उसको वित्तीय लाभ जो है वो नहीं मिल पाए हैं। लगभग सात हजार कर्मचारी जो है परिवहन से सेवानिवृत्त हो चुका है और तीन हजार के करीब लगभग सेवानिवृत्त होने जा रहा है। सरकार के पास इस समय जो है कई लोग तो ऐसे हैं जिनको पेंशन नहीं लगी थी या पैसा नहीं मिला, वो तो कई लोग तो नरेगा में दिहाड़ी लगाने में भी लग पड़े क्योंकि उनका आर्थिक स्थिति ठीक नहीं रही है। और इसी के साथ जो है लगभग 230 करोड़ रुपया, 230 करोड़ रुपया जो है जो एचआरटीसी से सेवानिवृत्त हो गए हैं वो उन, उन्होंने इस परिवहन निगम और सरकार से लेना है, जो कि कोई मांग नहीं है, वो अपना एक मौलिक अधिकार है। जब से सरकार आई है तब से कुछ ना कुछ तो उसका हल हुआ है, लेकिन हम ये चाह रहे हैं कि इसको के, केवल पेन किलर दे दे करके इस बीमारी को मत दबाओ, इसको जो है एक स्थायी जो है ऑपरेशन करो इसका और पूरा उसे हल करो। जिस प्रकार दूसरे जो कर्मचारी हैं, जो दूसरे सरकारी कर्मचारी हैं, उनको पहली को पेंशन मिल जाती है, लेकिन हमारे जो कर्मचारी हैं उनको पीछे तीन तीन महीने से भी पेंशन नहीं मिली। ये, ये संयोग की बात है कि इस सरकार ने तो कुछ दिया है, कुछ राहत दी है, लेकिन वो काफ़ी नहीं है। हम बार बार आग्रह कर रहे हैं अपने मंच के माध्यम से, परिवहन मंत्री से मिले और मुख्यमंत्री से भी कई बार मिले और पिछले परिवहन मंत्री से उनसे मिले, सरकार से मिले, जो सेक्रेटरी हैं फाइनेंस सेक्रेटरी उनसे मिले। तो अब हमने यही कहा कि आप जो है इसका स्थायी हल करो जिससे सरकार को भी सुखी रहे और जो अंतिम पड़ाव में जो इस वक्त जो वरिष्ठ नागरिक हैं जो अंतिम पड़ाव में बैठे हैं और मौलिक अधिकार का वो मांग करते हैं, इसलिए उनका स्थायी हल किया जाए। लेकिन लगता है सरकार इस बारे में कोई गंभीर नहीं है, पता नहीं उनकी क्या स्थिति है। आज जो बैठक है, आज हम ये निर्णय लेने जा रहे हैं और संसद से ये निर्णय होने जा रहा है जो लोगों ने आवाज़ करवाया है कि अगर ये सरकार या परिवहन मंत्री वार्ता के लिए नहीं बुलाते हैं, इसका स्थायी समाधान नहीं करते हैं, तो बड़ा जल्दी जो है सरकार के विरुद्ध जो है संघर्ष का बिगुल बजा दिया जाएगा।
कार्यकारी अध्यक्ष चमन लाल ने कहा कि सरकार के पास कई बार समस्याओं को रखा गया है और पिछले तीन सालों से समस्याओं का स्थायी समाधान नहीं किया गया है। उन्होंने कहा कि सेवानिवृत्त कर्मचारी कल्याण मंच के अधिकारियों को पेंशन समय पर नहीं मिल रही है और सरकार को चाहिए कि इस समस्या का जल्द समाधान करे।
आज हमारा मुद्दा सिर्फ पेंशन का है और पेंशन जो हमें सरकार देती है उसमें मेन मुद्दा है कि जो हमें समय पे पेंशन नहीं मिलती थी, उस पे हमें सरकार से अनुरोध कर रहे हैं कि हमें समय पे पेंशन मिले और जो भी हमारे रिटायरी पिछले रिटायरियों के वित्तीय लाभ हैं, जो कि 2015 से लेकर आज दिन तक लोगों के ड्यूज़ हैं, कोई ग्रेजुटी है, लीव इनकैशमेंट है, डीए का एरियर है, करोड़ों के हिसाब से लोगों ने पैसा सरकार से लेना है। तो मेन मुद्दा है कि हमारा समय पे रहते हमें पेंशन दे और जितना पैसा हमारा आज दिन तक हमने सरकार से लेना है रिटायरियों का, वो हमें समय रहते सरकार दे। ये मेन मुद्दा आज हमारा है, क्योंकि सरकार से हम बार बार मिलते आए हैं, सरकार से हमारा निवेदन भी रहा है और इस निवेदन के साथ सरकार ने हमें आश्वासन भी दिया था कि जब भी हमारी सरकार आएगी हिमाचल प्रदेश में तो हम आपकी समस्या का स्थायी समाधान कर देंगे, परंतु वो तीन साल बीत जाने के बाद भी सरकार ने स्थायी समाधान नहीं किया। हम सरकार से बार बार ही निवेदन कर रहे हैं कि ऐसा ना हो कि आने वाले समय में सरकार के लिए जो हमारे हिमाचल परिवहन सेवानिवृत्त कर्मचारी हैं वो सरकार के लिए घा, कोई घातक कदम उठाएँ, जिससे सरकार की बदनामी हो और इस उम्र में, इस पड़ाव में, बुढ़ापे में लोग तंग हों।
आज जो जिसका हम जिक्र कर रहे हैं कि हमारा कितना पैसा सरकार से लेना है, आज जो हमारा कैलकुलेशन है आज की डेट में वो दो सौ पैंसठ करोड़ रुपए के करीब बनती है। हम सरकार से यही मांग कर रहे हैं कि एक तो हमारा पिछला टोटल पैसा हमारा दे दिया जाए जो दो सौ पैंसठ करोड़ है, और हमारे को सरकार ने ये कहा था, जब सरकार बननी थी उस वक्त ये कहा था कि जब भी हम आएंगे तो आपकी पेंशन का स्थायी समाधान कर देंगे और जब भी आप रिटायर होंगे उसी वक्त आपको जो हमारा आपका पैसा रिटायरियों का होगा उसी वक्त दे देंगे। परंतु 2015 से लेकर 2021 तक दो सौ पैंसठ करोड़ रुपया बन चुका है। आज सरकार ने साढ़े तीन सौ सतहत्तर करोड़ रुपए ग्रांट इन एड दी है, परंतु वहां कहीं ये नहीं दर्शाया गया कि जो हम आपकी पेंशन है रिटायरियों की उसमें से तीन सौ सतहत्तर में इतना करोड़ रुपया जो है वो पेंशन के लिए है। हम यही मांग कर रहे हैं सरकार से कि सरकार ही हमें बताए कि तीन सौ सतहत्तर करोड़ में हमको एचआरटीसी को, जो एचआरटीसी बोलती है कि 35 परसेंट पैसा जो है ग्रांट इन एड में, जो अधिकारी इस बात को बोलते हैं, सरकार इस बात को बोलती है कि 35 परसेंट जो ग्रांट इन एड देती है वो पेंशन के लिए है, परंतु सरकार अगर इस बजट में उन्होंने क्यों नहीं दर्शाया कि ये तीन सौ सतहत्तर करोड़ में ये इतना परसेंट हमारा एक सौ बत्तीस करोड़ रुपए बनता है तीन सौ सतहत्तर में से, तो वो सरकार बजट में क्यों नहीं दर्शा रही है कि तीन सौ सतहत्तर में एक सौ बत्तीस करोड़ रुपया जो है वो सरकार का है या पेंशनरों का है, इसमें से ही एक सौ बत्तीस करोड़ रुपए से पेंशन को सुविधा दी जाएगी।